नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टन्ट जानकारी लेकर आया हूँ जिसे हम कहते हैं पारद कुटिका यानि की पारद की गोली के बारे में अब यह पारद की गोली का कैसे उपाय होता है मैं आपको पूरा समझाऊंगा कि हम इससे क्या-क्या ची हो चाहाएं कुछ भी हो चाहें घर की शुक्षांति हो हर एक चीज के लिए यहां पारे की गोली का स्तमाल हम कर सकते हैं अब पारा पारा जैसे की हम जानते से हैं जैoms एक थर्मा मीटर देखते हैं, थर्मा मीटर के अंदर आपको एक लाइन दिखाई देती है, वो होती है मरकरी, यानि कि पारा, और इस पारे को ये इतना है भी होता है पारा कि और इसको कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल है, तो कुछ चांदी बगरा और चीजें मिला कर, इस तरीके से अपने परेशानियों को दूर करने के लिए इसतमौर कर सकते हैं उसकी मैं आपके पूरी जानकारी देता हूँ कि देखे ये पारे की गोली है अब पारे की गोली को या तो आप बाज़ू पे बांदिए या गले में पहनी है या अपने घर में यह अपने आप लोकर में रख सकते हैं, जहां पर धन की समस्या आपको घर में अगर रहती हो, तो अब देखिए, मान लिजिए आपको मानसिक परेशानिया हैं, मान लिजिए आपको कुछ हेल्थ की ऐसी परेशानिया हैं, जैसे जोइंट्स की काफी जादा प्रॉलम्स हो, ब फिर आप दूद गरम करिए और दूद में ये डारेक्ट पानी उसमें गोली को डाल दीजे और उस दूद का सेवन करिए, आपके शारेरी कोई भी दूर बलता है, शारेरी कोई भी परेशानी है, उस परेशानी को दूर करने में ये पारा बहुत ही ज़्यादा साहिक कोई भी ऐसा वैसा पारे की गोली ना ले लिजिए, क्योंकि अगर उसमें इंपरिटीज हुई, अगर कोई मिक्स्चर हुआ तो वह आपकी सहत को सही करने की जगार नुकसान कर देगा, क्योंकि ये पारे की गोलीयां स्पेशल त्यार कराई जाती हैं, ताकि आपकी हेल्थ के लिए एक अच्छे इफेक्ट्स दें, अच्छे शुब मुहर्त में त्यार करी जाती हैं, और ये पारे की गोलीयां जो जो लोगों ने पहनी उनको अच्छे रिजल्ट्स मिले, अगर किसी को जॉइंट्स पें थी तो उनको काफी रिलीफ मिला, मेडिसन नहीं लगती थ तो उनको रिलीफ मिला, घर में बहुत जादा प्रॉल्मस रहती थी, तुन्होंने पारे की गोलीयां स्थापित करी घर में, तो उनकी घर की प्रॉल्मस सही हुई और जो बच्छे पढ़ते नहीं थे, जिन लोगों का कहीं कंस्रंट्रेशन, मेंटल कंस्रंट्रेशन कोड़ दीजे सुबह उठके उस पानी का सेवन करिए और गोली को निकालके सुरक्षित स्थान पर साफ जगा पर रख दीजे या फिर अगर माली ये शारीरिक दूर बलता हैं जैसे कि कहीं पर किसी को स्पर्म काउंट की प्रॉलम आती है शरीर में एक आलत से रहता है तब इ कोई allergy है कहीं पर कोई joints pain है या फिर कोई skin की problems है तब आप ये पारे की गोली का या तो bracelet की रूप में बाजू में पहनी है या फिर आप गले में इसको पहन सकते हैं कई बार आपने देखा होगा कि financial problems बहुत जादा होती हैं बिजनस में कई जादा problems आती हैं कि आपकी दुका इसकिरवाद आपके पास है माँ पार्वति की करपा मिलेगी और साक्षात कुबेषए जानकारी अतने स्ट का सच्व ऑरत की और में गलती हैं कि आप कि पहननी है किस यह रखनी है कि इस जानकारी के अभाव में यह पारत की गोली आपके आपके की काम नहीं आएगी अगर आपने यहां गलतियां कर दी, अगर माल लीजे, आपकी कुंडली में ब्रसपती खाना नमबर 12 में है, तब आप ये पारत की गोली या गोल मनकों की कोई भी माला गले में ना पहने, अगर आपको पहननी है, तो बाजु में पहन लीजे, या उपर आप ये बाजु में बाहँ सकते हैं तो ये थोड़ी सी जानकारी आपको रखनी है कि आप इसको किस तरीके से उपयोग में लाएं और ऐसा आपको ये गोली इस्ते माल करते हैं बिल्कुल भी चिंता नहीं करने हैं क्योंकि ये purity check किस तरीके से इस्तमाल की जाती है कैसे ये तरीके से बनी है वो यहां पर पूरी तरीके से सुनश्चित की जाती है तभी आपके पास ये गोली आएगी और ये गोली के गोली का आप उप्योग करके देखिए पारद गुटिका जिसे हम कहते हैं पारद से बनी हुई पारद की इंपोर्टेंस बहुत है इसका वर्णन करना छोड़े शब्दों में नहीं हो पाएगा यहां पर इतना समझ लीजे यह भगवान शिव का आशिरवाद है भगवान शिव का एक अंश है जो की आपके जीवन में परेशानियों को मिटाने के लिए आपका साहिक सिद्ध होग तो नई जानकारी के साथ फिर से हाजिर होंगे तब तक के लिए अपने सुभाज भाई को आगया दीजिए नमस्कार